नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। बच्चों, अभी नोटिस जो आपको मिली है KVS के करेक्शन से रिलेटेड, ये जो KVS के फॉर्म आपने फिल किया था जिसमें आपके टीचिंग स्टाफ थे, ऑफिसर स्टाफ से थे और नॉन टीचिंग स्टाफ थे, ये जो एडवर्टीजमेंट आपके दिसंबर में आया हुआ था, ठीक है, तो उसी से रिलेटेड उसके करेक्शन, क्योंकि काफ़ी बच्चे जो थे गलतियां कर चुके थे, तो उन गलतियों के लिए कई बार हमसे पूछा जा रहा था कि क्या सर इसमें करेक्शन आएगा कि नहीं आएगा। तो करेक्शन विंडो जो है आपकी ओपन कर दी गई है आज से, और 8 तारीख तक ये करेक्शन आपका अलाउ है। अगर आप 8 के बाद कोई भी चीजें चेंज करना चाहोगे तो किसी हालत में चेंज नहीं होगी। तो देखो चेंज क्या क्या कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते हो, इसको ध्यान रखो। जो यहां पर चेंज करने की बात की गई है उसे मैं ये थोड़ा ब्राइटनेस इसको कम करके आपको समझा दे रहा हूं कि चेंज क्या आपका हो सकता है या क्या नहीं हो सकता है। इस नोटिस पे आते हैं हम लोग। यहां पे लिखा गया है कि जो भी आपका नोट एडवर्टीजमेंट था 15 और 16, जो 3 दिसंबर को, तीन नौ, हाँ यहाँ पे इशू डेट इज 3/9 दिसंबर 2022 से डायरेक्ट रिक्रूटमेंट अप टू 2023। एम्प्लॉयमेंट में आया था ये 3/9 को, उसके बाद ये दिसंबर में आया था डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। तो यहां पर अगर हम बात करें तो <clears throat> 5/12 से लेकर आपका कब तक था ये 2/1 तक था, ठीक है। जो फॉर्म डेट थी इसकी 5/12 से, क्योंकि एक्सटेंड कर दी गई थी 2/1 तक, ठीक है, इसकी लास्ट डेट की गई थी। और इसका एम्प्लॉयमेंट न्यूज में जो आया था तो वो आपके, अ, उसमें आया था, नवंबर के अप्रॉक्स में आया था ये। चलो, इसमें अगर सबसे बड़ी बात है कि देखो करेक्शन जो डेट है 6 तारीख से स्टार्ट है, 2 बजे से 2 पीएम से, आज ही 2 पीएम से करेक्शन स्टार्ट है आपके, और 8 तारीख को रात्रि 12 बजे तक रहेगा ये, ठीक है, 8 के रात्रि 12 बजे तक आपका रहेगा, ठीक है। उसके बाद से अगर कोई कैंडिडेट वो करना चाहेगा तो उसका चेंज नहीं हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ ये बोला गया है कि आप जो भी करेक्शन करोगे उसमें क्या-क्या कि एप्लीकेशन नंबर आपका चेंज नहीं हो सकता, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस, इसके अलावा और बाकी चीजें आप अपना डिटेल में चेंज कर सकते हो, बस ये आपका चेंज नहीं हो सकता है, ठीक है। ना एप्लीकेशन नंबर, ना मोबाइल, ना ईमेल एड्रेस, ये नहीं चेंज होगा। बाकी आपको जो भी चेंज करना है, सपोज करो किसी का सर्टिफिकेट नहीं बना था तो कोई जनरल से अप्लाई किया होगा, अब सर्टिफिकेट बन गया होगा तो आप कैटेगरी, सोशल कैटेगरी चेंज कर सकते हो। हाँ, अगर आपने एक्स्ट्रा मान लो एज ए जनरल का पे फॉर्म भर दिया और आपका अभी सोशल कैटेगरी में फीस कम है फॉर्म की, तो वो वहां पे फॉर्म का पैसा वापस नहीं होगा। लेकिन यदि आपने, ठीक है, यदि आपने क्या किया है, अगर उस कैंडिडेट का अगर सर्टिफिकेट नहीं आया, वो सोच रहा है कि अगर मेरा सर्टिफिकेट नहीं बना मैं जनरल से भर दूं, तो वहां पे इस केस में आपका क्या होगा कि आपको उतना पेमेंट फीस करना होगा जो जनरल का चाहे जो भी होगा आप उसके अकॉर्डिंग होगा, फीस जो होगा वो आपको पेमेंट करना है। यहाँ साफ साफ लिखा है कि देखो, further KVS will not provided any refund payback to any candidate who correct his her social Category in the online application form even though the corrected social category is accepted for payment of the fee, ठीक है। <clears throat> उसके बाद से बोला however a candidate may be required to pay additional fee in case their corrected social category is not accepted for payment of fee. तो यही बात है यहां पर कि अगर आपको कैटेगरीज चेंज करनी है तो पेमेंट का जो है वो आप देख लीजिएगा कि कितना क्या कर रहा है, उसी के अकॉर्डिंग आपका कैटेगरी होगा, चेंज हो जाएगा अगर चेंज भी करना है तो आपका, ठीक है। आ, बाकी आपका 6 तारीख से है, तो आप सभी लोग जो भी आपकी गलतियां हुई हैं खासकर फॉर्म भरने में, ठीक है, किसी ने मार्कशीट गलत अपलोड कर दिया, किसी ने रोल नंबर कर दिया, किसी के नाम में मिस्टेक है, जो भी मिस्टेक है, ये लास्ट ऑप्शन होता है। फिर बाद में आपको दिक्कत होती है, परेशान होते हो, बार-बार चीजें पूछते हो। इससे बढ़िया जब करेक्शन विंडो खुला है तो आप करेक्ट कर लो, और जो भी समस्याएं दिक्कत हैं आप एक बार कमेंट के माध्यम से अपनी समस्याएं बताओ। कुछ बच्चों की ये भी समस्या थी कि सर जब फॉर्म की लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई 26 तारीख तक, ठीक है, तो 26 तारीख जब एक्सटेंड, एक्सटेंड करके 2 तारीख तक कर दी गई, तो क्या अब जो भी सर्टिफिकेशन है हमारे पास वो 2 तारीख तक का मान्य होगा या 26 तारीख तक का मान्य होगा? तो ये ध्यान रखना कि उसमें तो उस टाइम 26 तक लिखा था, लेकिन अगर एक्सटेंड करके 2 तारीख तक किया गया है तो आपका डॉक्यूमेंटेशन भी 2 तारीख तक का ही लेगा। अगर 2 से पहले तक आपका डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट है तो आप एलिजिबल हो, उसमें कोई इशू नहीं होगा, डॉक्यूमेंटेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी। और भी जो समस्याएं हैं वो अपना कमेंट के माध्यम से बताइएगा। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।